हे नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के सेशन ऑफ टारगेट 2022 में, जहां पर हम लोग डिस्कस करते हैं करंट के ऐसे एस्पेक्ट्स जहां जिसको हम लोग Geography Optional में एज अ फोडर पॉइंट ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं। और आज का ही, आज के क्लास में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हम लोग चीज़ें डिस्कस करेंगे। जैसे दोस्तों देखिए, सबसे पहला जो है ना, ये dugong conservation reserve in Palk Bay, ये तो आपको पता है ना कहाँ पर बेसिकली कंजर्वेशन रिजर्व्स बनाया जा रहा है ड्यूगोंग के लिए, राइट। ड्यूगोंग क्या होता है? यह एक हर्बीवोरस एनिमल है, ठीक है। और इनफैक्ट ये एकमात्र ऐसा हर्बीवोरस मैमल है जो आपका ओशन में मिल रहा है, राइट। सो अब सवाल होता है दैट क्यों इसको कंजर्वेशन, देखो कोई भी एनिमल के लिए कंजर्वेशन रिजर्व या फिर कोई भी स्पीशीज के लिए कंजर्वेशन रिजर्व्स क्यों बनाया जाता है? क्योंकि ऑफ कोर्स शायद वो स्पीशीज को खतरा होगा, राइट ना। ठीक है यार, ये सब तो नॉर्मल चीज़ें भी पढ़ते हैं, ये सब तो प्रीलिम्स के लिए आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। देखो टेंथ सॉरी लास्ट यूनिट जो है कंटेम्प्रेरी इश्यूज इंडियन ज्योग्राफी का, राइट, उसमें ट्वेल्थ नंबर जो यूनिट है that is environmental degradation, right, उसमें हम इसको इसलिए जोड़ सकते हैं, मैं बता दे रहा हूं क्यों, क्योंकि इसके ऐसे बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं दैट जिस जो क्या अगेन एक टॉपिक में ही आपको बहुत सारी चीजें मिल जा रही है। इसको एज अ केस स्टडीज आप प्रेजेंट कर सकते हो। हम लोग बोलते हैं ना दैट अरे भाई केस स्टडी यूज करना चाहिए हमें इंडियन ज्योग्राफी में, केस स्टडी, केस स्टडी। तो केस स्टडी होता क्या है, आज के क्लास में केस स्टडी डिस्कस करेंगे। ये केस स्टडीज है ड्यूगोंग कंजर्वेशन रिजर्व जो कि पाक पाक बे में बेसिकली बनाया जा रहा है बेसिकली, है ना। अच्छा नाउ ये क्यों हम इसको case as a case study बोल रहे हैं, क्यों? क्योंकि देखो इसका एक वाइडर एस्पेक्ट है। क्या है मैं बता रहा हूँ। ड्यूगोंग, इसको सी काउ भी बोलते हैं, पता है ना। अब ये हमें पता है हर्बीवोर मतलब ये जो फ्लोर में जो घास होती है ना ओशन के फ्लोर में, उसको खाती है, राइट। अब ध्यान दीजिएगा कि मैं क्या बोल रहा हूं, ओशन के फ्लोर में जो घास होती है उसको खाया जाता है ड्यूगोंग के द्वारा, या फिर जिसको हम लोग सी काउ बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, अब इशू क्या है ना दैट यहाँ ये रीजन तमिलनाडु वाला तो रीजन आपको पता ही है, तमिलनाडु और श्रीलंका में झगड़ा होते रहता है आपका जाके फिशरमैन को इशू के लेकर। नाउ श्रीलंकन गवर्नमेंट और वहाँ की जनता, वहाँ के फिशरमैन क्या इश्यूज लगाती है, I mean क्या आरोप लगाती है इंडियन फिशरमैन के ऊपर, दैट हमारे इंडियन फिशरमैन जो है सी ट्रॉलर्स का इस्तेमाल करता है। सवाल होता है सी ट्रॉलर्स होता क्या है? सी ट्रॉलर्स कुछ ऐसा होता है जहां पे शिप से आप इस ट्रॉलर को फेंक देते हैं और इसको एकदम ये घसीटते घसीटते आगे ले जाते हैं। अब इससे क्या होगा दैट जो भी नीचे में, that is जो भी आपका इधर फिश स्पीशीज या फिर कोरल स्पीशीज या फिर कोई भी घास फूस कुछ भी अगर हो, सी ग्रासेस हो, वो भी इस जाली में घुस जाती है। मतलब जो चीज हमें कैच नहीं करना है वो भी हम सी ट्रॉलर्स के थ्रू कैच कर लेते हैं। अब आप खुद सोचिए ना, अगर आप कोरल्स को या फिर सी ग्रासेस को फालतू के ले रहे हो which is of no use, इसका मतलब क्या, आप जल्दी रिस्टोर तो नहीं कर पाओगे ना जी वहां पर। मतलब indirectly you are you know creating you know ऐसा सिचुएशन जहां पर उस रीजन के, उस रीजनल हैबिटेट को हम फिर से ग्रो नहीं कर सकते हैं, राइट। और इसीलिए आप सोचो, आप घास फूस भी अगर इससे उठ जा रहा है तो यहाँ पे जो सी काउ है या फिर डुगोंग जो है ये खाएगा तो खाएगा क्या, समझ रहे हो बात। तो इसीलिए यही रीजन है, आप इसको बोल सकते हो दैट इसीलिए हम लोग ड्यूगोंग कंजर्वेशन रिजर्व का बेसिकली वहां पे गवर्नमेंट के द्वारा अलाउ किया गया, ठीक है। तो ये एक हो गया, समझ रहे हो बात। अच्छा, अब दूसरा जो है दोस्तों, अगेन मैं हार्टलैंड रिमलैंड थ्योरी से ही इसको कनेक्ट करना चाहूंगा। आप बोलोगे सर कुछ दिन पहले ही तो हम लोग पढ़े थे। देखो क्या होता है ना दैट समय के साथ साथ हम लोगों को नया नया कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है, राइट। इसीलिए हम लोग अगेन अगर वो रिपीटेटिव कॉन्सेप्ट है तो भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें सिर्फ कॉन्सेप्ट जानना है दैट हाँ क्यों हम लोग बोलते हैं दैट हार्टलैंड थ्योरी जो है it is still relevant today, right. वैसे भी हम लोग उस दिन भी यही चीज़ देखे थे, बट आज के जो हम लोगों ने न्यूज़पेपर मैंने देखा वो था मॉन्ट्रियॉक्स कन्वेंशन के बारे में, राइट। नो, मैं मॉन्ट्रियॉक्स रिकॉर्ड के बारे में नहीं बोल रहा हूं, लेकिन वो अलग है, वो वेटलैंड कंजर्वेशन को लेकर है मॉन्ट्रियॉक्स रिकॉर्ड, राइट। जहां पर अगर कोई भी आपका वेटलैंड अगर बर्बाद हो रहा है या फिर you know devastation हो रहा है उसका, तो हम लोग उस रिकॉर्ड में उसको एडिशन करते हैं, मॉन्ट्रियॉक्स रिकॉर्ड में उसका आई मीन एडिशन किया जाता है। उसके बाद उन वेटलैंड्स के ऊपर बेसिकली काम किया जाता है जिससे उसको फिर से इकोलॉजिकली रिस्टोर किया जा सके, ठीक है। वो तो क्लियर हो जाना चाहिए। नाउ एक काम करता हूं ना, आपको एक क्वेश्चन देता हूं, आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो मॉन्ट्रियॉक्स रिकॉर्ड में हमारे अभी एट प्रेजेंट जिस जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तब कितने सारे ऐसे वेटलैंड्स हैं जो कि मॉन्ट्रियॉक्स रिकॉर्ड में इंडिया से है, राइट। एक है या दो है, तीन है, चार है, कितने हैं? अगर सोचे फॉर एग्जांपल दो है, राइट, तो दो है तो कौन कौन है उनका नाम सिर्फ आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है, है ना। प्रीलिम्स के लिए तैयार तो कर रहे हो ना जी, क्या सिर्फ आपको मेंस ही डायरेक्ट देना है? ऐसा तो नहीं होगा ना, पहले प्रीलिम्स क्लियर करना पड़ेगा उसके बाद मेंस क्लियर करना पड़ेगा। एनीवेज, अब ये मॉन्ट्रियॉक्स कन्वेंशन बोलता क्या है, राइट। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, हार्टलैंड थ्योरी तीन फेज में दिया गया, आपको पता था ना। एक था 1904 में, एक था 1919 में, एक था 1943 में, राइट। ये फर्स्ट वर्ल्ड के वॉर के पहले, ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, और यह सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब चल रहा था तब, राइट। अब जब ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद वाला फेज में मैकिंडर भाई साहब ने क्या बोला था दैट कहीं ना कहीं जो इसमें पहले बोला गया था दैट लैंड पावर स्ट्रांग है, वो एक्चुअली में हमें फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी देखा गया था, क्योंकि जब ब्रिटेन अपनी शिप इधर से लेकर गुजारना इधर यहाँ पर ले आना चाहती थी तो उसको रोक दिया गया था, मैंने बोला था ना। और साथ ही साथ इधर से भी ब्रिटेन अपना शिप घुसाना चाह रही थी, बट यहाँ पर जर्मनी ने सी माइंस बिछा दिए थे, इसलिए ब्रिटेन अपना शिप्स लेकर नहीं जा पाई। मतलब नवल पावर जो था यहाँ पर बहुत ही कम पावरफुल था, है ना। ये 1919 के बाद वाले समय में बेसिकली हार्टलैंड थ्योरी के द्वारा बोला गया था, बोला गया था ना। नाउ अभी जो मैं मॉन्ट्रियॉक्स कन्वेंशन के बारे में बात करूंगा ना, वो भी कुछ इसी से रिलेटेड है। दैट इज जो ब्रिटेन अपना शिप को इधर से घुसाना चाहती थी ना, वो क्यों रुक गया पता है? इस मॉन्ट्रियॉक्स कन्वेंशन के कारण। समझ रहे हो बात? तो इसमें बेसिकली टर्की को बेसिकली राइट मिला हुआ था, जिससे टर्की अगर चाहे तो कोई भी शिप्स को यहाँ पर वॉर के समय घुस मतलब रेगुलेट कर सकता है टर्की, क्योंकि अल्टीमेटली ये जो है ना एजियन सी, सी ऑफ मरमरा, ये है ब्लैक सी, राइट। तो इसके बीच में बेसिकली टर्की का रूल है। बट देखो अगेन मैं इतने भीतर में घुसने नहीं बोल रहा हूँ, आपको सिर्फ जानना है दैट हाँ मॉन्ट्रियॉक्स कन्वेंशन क्या है, सिर्फ आप ये दिमाग में घुसा के रखिए बस, दैट्स इट, राइट। आपको शायद लिखना भी ना पड़े, आप सिंपली ऐसा लिख दोगे दैट हाँ भाई नाइनटीन नाइनटीन के समय जो मैकिंडर भाई साहब के द्वारा जो बोला गया था that was absolutely true, because you Britain अपना शिप लेकर इधर से घुसना चाह रही थी, उसको घुसने, बस दैट इज ब्लॉक कर दिया गया था, ठीक है, घुसने से। तो सिर्फ आप इतना ही बोल सकते हो, you know no need to remember these conventions. But क्या होता है ना दैट यूपीएससी का कभी दिमाग इधर उधर चला जाता है, राइट। तो बाई चांस अगर यू नो प्रीलिम्स में अगर पूछ ले तो एटलीस्ट आपको यू नो कमांड तो होना चाहिए ना। नाउ इसको मैं स्टोरी बता, स्टोरी के हिसाब से that is heartland rimland theory से कनेक्ट करके आपको इसलिए बताया जिससे आपको रिलेट करने में आसानी हो, right. Being a student of geography optional, at least you will be having command over it. मैं यही चाह रहा हूँ, ठीक है, समझ गया बात मैं जो समझाना चाह रहा था। चलो अब नेक्स्ट जो है ना दोस्तों, ये किसी ने नीचे गूगल जो फॉर्म मैं देता हूँ ना, जहाँ पर आपकी डाउट्स होती है, वो डाउट किसी ने पूछा था दैट सर मैं एक चीज़ नहीं समझा दैट uh, ये origin and evolution of earth crust के समय जो है ओरिजिन जो बेसिकली हुआ था वो उसमें जो मैग्नेटिक डिफरेंशिएशंस जो हुआ था उससे वेरियस रॉक फॉर्म्स हमें कैसे देखने को मिले। दैट इज वेरियस जो फॉर्म्स जैसे हम लोग बोलते हैं नहीं है ना, olivine mineral, gabbro, basaltic rocks, granitic rock, जैसे हम लोग बोलते हैं ना जी सी फ्लोर में हमें बसाल्टिक रॉक रॉक मिलता है, ग्रेनाइटिक रॉक हमें ओशन सॉरी कॉन्टिनेंटल प्लेट्स में देखने को मिलता है। तो ये क्यों ऐसा कैसे हो जाता है, वही चीज़ मैंने सोचा चलो भाई ये भी कॉन्सेप्चुअल चीज़ ही है, आप लोगों को बता देना अच्छा रहेगा। और बाई चांस अगर आप लोगों ने से फॉर एग्जांपल आप लोगों ने पहले से ही किया होगा चीज़ों तो आपके लिए रिविजन भी हो जाएगी, राइट।
जैसे देखो क्या है ना, आपको पता था दैट हमारा जो अर्थ था वो एक हॉट गैस नेब्यूला था, राइट, जिसमें बहुत सारे गैसेस जैसे सी ओ टू है ना, उसके बाद, अ, एच टू ओ, अब ऑक्सीजन नहीं था लेकिन पहले से, हाँ ये पहले क्लियर कर देना चाहता हूँ, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन और, अ, वाटर वेपर था, राइट, बट ऑक्सीजन नहीं था, ठीक है। अब क्या हुआ ना, वाटर अब डीगैसिंग पहले हो रहा था ना जी, मतलब गैसेस निकल रहे थे, गैसेस निकल रहे थे, अब वाटर वेपर भी जब निकल रहा था तो एक कहीं ना कहीं एटमॉस्फेयर, एक वर्चुअल सा एटमॉस्फेयर बन गया था due to the presence of, uh, carbon dioxide and nitrogen, ठीक है, इसके लिए एक वर्चुअल एटमॉस्फेयर बन गया था। अब ये जो हाइट, मतलब ये जो एच टू ओ था ना वेपर, वो यहाँ पर जाके क्लाउड फॉर्मेशन बना दिया है ना अर्थ के चारों ओर। नाउ ये उ-, वो वाला फेज है जब अर्थ जो है था hot and hot gaseous nebula था और धीरे धीरे अर्थ जो है वो कंडेंस, मतलब, अ, वो ठंडा हो रहा था धीरे धीरे, राइट। बट अभी देखो, अभी भी तो आग का गोला ही था ये, है ना, बट क्योंकि देखो चारों तरफ से, चारों तरफ से ब्लैक ब्लैक क्लाउड्स ने इसको घेर लिया due to the presence of H two O vapour, ठीक है। तो अब क्या होगा, that cloud अगर जब भारी हो जाएगा तब तो वो पानी बन जाएगा, राइट, तो पानी बन के तो अल्टीमेटली नीचे गिरेगा ना जी, ठीक है, नीचे गिरेगा। बट ध्यान दो, जब यह क्लाउड, ये ब्लैक एक डेंस क्लाउड बना दिया है, तब क्या हो रहा है ना, दैट भीतर से जो गर्मी है ना अर्थ का, वो गर्मी बाहर और नहीं निकल पा रहा है, ट्रैप हो रहा है गर्मी, ठीक है। अब क्या हुआ, जब एच टू, ये क्लाउड जो है जब एच टू बन के गिर जा रही है, सोचो ये वाला क्लाउड, ठीक है, ये वाला एच टू बन के धपाक से नीचे गिर, धपाक से तो नहीं, मतलब बारिश के फॉर्म में नीचे गिर गया, राइट। तो यहाँ पे खाली पैसेज मिल गया ना, सोचो यहीं से गिर गया, राइट। तो यहाँ पर एक खाली पैसेज मिल गया, तो इधर से गैस बाहर निकल जा रही है, यहाँ से खाली पैसेज मिल गया, यहाँ से गैस बाहर निकल जाएगी, यहाँ से खाली पैसेज मिल गया, यहाँ से गैस बाहर निकल जाएगी, समझ रहे हो बात, ठीक है। तो ऐसे होते होते जो है उसके बाद जब सोचो पानी जब नीचे गिरेगा तो वो धीरे धीरे अर्थ भी जो धीरे धीरे कंडेंस, मतलब वो ठंडा होगा ना जी, कॉमन सेंस का बात है, राइट। वो बहुत millions and millions of years लगे होंगे ठंडे होने में, राइट। बट अगेन हुआ तो होगा ना जी। उसके बाद जो है प्रिमिटिव क्रस्ट का फॉर्मेशन हुआ, राइट। उसके बाद प्लेट्स बने हैं। प्लेट्स क्यों बने हैं? ऑफकोर्स यही सब तो हम लोगों ने पढ़ा हुआ है यार ऑलरेडी। अगर आपने नहीं पढ़ा हो तो ऑलरेडी अगेन पूरे क्लासेस को आप एक्सेस कर सकते हैं दोस्तों। Geography Optional के ऑनलाइन क्लासेस ही चल रहे हैं, English में ही नहीं, Bilingual लैंग्वेजेस में भी। आपको सिर्फ अगर अटेंड करना है तो ये या तो इस नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर डाउनलोड कर सकते हैं स्मार्ट रैंकर्स एजुकेशन ऐप। नीचे डिस्क्रिप्शन में पूरा लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे पूरे क्लासेस को अटेंड भी कर सकते हैं, राइट। एनीवेज, अगर बात बोले इसकी, that is जब प्रिमिटिव क्रस्ट बना, राइट, उसके बाद, उसके बाद धीरे धीरे आपका जाके, अ, एक इनिशियल क्रस्ट का न्यूक्लियाई भी बना होगा, राइट। उस न्यूक्लियाई से फर्दर जो है आपका सेकेंडरी क्रस्ट बना होगा, जो कि आज के समय में हमें देखने को मिलता है, जिसको हम लोग you know oceanic crust और कॉन्टिनेंटल क्रस्ट का नाम देते हैं, राइट। बट देखो आज का जो ओशनिक क्रस्ट है, आज का जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है, वो प्रिमिटिव क्रस्ट नहीं था, ना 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 ना, उससे कंफ्यूजन मत करो भाई मैंने, ठीक है। तो ये चीज नहीं, अभी आपका क्लियर हो जाना चाहिए। एनीवेज, बट तब के समय में भी जो है ना अर्थ के भीतर कोर तो था ही ऑफ कोर्स, है ना। कोर में, कोर में काफी ज्यादा डेंस मटेरियल थे और पेरिफेरी में काफी ज्यादा लाइट मटेरियल थे, ठीक है, समझ लो बात। तो अच्छा, अब क्या हुआ सोचो, यहाँ पे डेंस मटेरियल है, बाहर के समय लाइट मटेरियल है, राइट। अब लाइट मटेरियल बोले तो वैसा मटेरियल जो क्या रिस्पेक्टिवली हल्का होता है एज कंपेयर टू द भीतर वाला मटेरियल, राइट। ना हमें पता है मेंटल में जो बेसिकली लावा का जो फ्लो होता था उसका मेन कंपोजिशन जो है ना वो है सिलिका, ठीक है, आयरन, निकल, राइट। अब देखो ये लोअर मेंटल फेज है, अपर मेंटल फेज है। अब लोअर मेंटल वाले फेज में जो है रिस्पेक्टिवली आयरन और निकल जो है, क्योंकि ये भारी है, ये ज़्यादा डेंस है, तो इसकी प्रोपोर्शन ज़्यादा है, सिलिका की प्रोपोर्शन रिस्पेक्टिवली कम है इस दोनों में, राइट। बट जैसे अपर मेंटल में आप चले जाओगे तो सिलिका का प्रोपोर्शन जो है वो थोड़ा बढ़ जाएगा as compare to the iron and nickel, right, क्योंकि ये लाइट हो जा रहा है ना जी, समझ रहे हो बात। तो इसलिए अब लाइट जितना सिलिका उतना ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इसीलिए तो देखो ये वाला लोअर मेंटल वाले फेज में याद रखना सिलिका कम, अपर मेंटल वाले में सिलिका ज़्यादा। उसके बाद जो ये आपका बेसाल्टिक रॉक होता है ना, ओशनिक क्रस्ट, उसमें सिलिका का प्रोपोर्शन और भी ज़्यादा होता है। उसके बाद जो ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट बनता है ना, ग्रेनाइटिक रॉक, उसमें सिलिका प्रोपोर्शन और भी ज़्यादा होता है, राइट। अच्छा, अब ये यहाँ से प्रिमिटिव क्रस्ट कैसे बना, ये कैसे बना, देखो पहले जो है यहाँ पे ओलिवाइन मिनरल्स थे नीचे वाले में, लोअर मेंटल में, ठीक है। अब जैसे अपर मेंटल में धीरे गया तो ये वाला जो lower side of upper mantle है ना, यहाँ पे गैब्रो रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ। और वो ये क्यों हुआ? मैग्मेटिक डिफरेंशिएशन के कारण। दैट इज मैग्मा में जो वेरियस कॉन्स्टिट्यूएंट है वह चेंज, उसका प्रोपोर्शन वैल्यूएशन चेंज हो रहा है, right. That is lower mantle में देखिएगा तो आयरन और निकल की प्रोपोर्शन ज्यादा है, राइट, बट जैसे ऊपर जा रहे हो आप सिलिका का प्रोपोर्शन बढ़ रहा है, और वो किस लिए हो रहा है? मैग्नेटिक डिफरेंशिएशन के कारण, राइट। तो ये क्या हुआ, गैब्रो रॉक बना, फिर मैग्नेटिक डिफरेंशिएशन के कारण जो है और भी ये जो मोल्टन मैग्मा जो है ये ऊपर जाएगा, राइट। तो यहाँ पर जो हम रॉक्स बेसिकली देखते हैं वो पीरियोडिटाइट रॉक्स देखते हैं, राइट। वो जो फर्दर वो जो ऊपर जाता है ना along the divergent plate boundaries, तो वो क्या होता है ना दैट ये प्लेट बाउंड्रीज के टेल एंड में चिपक जाता है, ठीक है। आप सोचो ना यहाँ से जो मैग्मा आएगा थोड़ा तो चिपक जाएगा ना जी, है ना, ये चिपकते रहता है चिपकते रहता है, इसलिए तो नए नए लैंड यहाँ से फॉर्मेशन होते रहता है मिड ओशनिक रिजेस के दोनों तरफ। समझ रहे हो बात, समझ रहे हो? अच्छा, इसीलिए हम लोग देखें दैट मैग्मेटिक डिफरेंशिएशन के कारण जो है यहाँ पर जो रॉक्स फॉर्मेशन हुआ दैट इज ओशनिक क्रस्ट, इसको हम लोग कहते हैं basaltic rocks. But basaltic rocks का भी तो कभी, ये जो बसाल्टिक रॉक है इसका कभी ना कभी सबडक्शन तो होगा ना जी। अब सबडक्शन जब भी होगा तो यहाँ पे सिलिका है, अब सिलिका हमें पता है दैट भीतर में पहुंच के जब ये गल जाएगा, क्योंकि बहुत ज्यादा टेम्परेचर होता है, राइट, तो सिलिका और वाटर वेपर जो रहेगा, वाटर वेपर भी कहाँ से आता है? ऑफकोर्स यार आप सोचो ना, इसके ऊपर तो पानी ना है जी, तो यहाँ पर जो क्रस्ट में पानी लगा हुआ है, तो जब जब भीतर जाएगा तो ये जो भी प्रोपोर्शन ऑफ पानी है वो तो भाप बन के उठेगा ना, तो उसका भाप प्लस सिलिका कंटेंट दोनों जब एक साथ उठेगा then it results in the formation of granitic and andesitic rocks, ठीक है, या फिर एंडेसाइटिक जो भी हो। तो एनीवेज ये मतलब जो आप लोग, आप, आप लोग, आप लोगों में से जिसने भी पूछा था ये वाला क्वेश्चन, आशा करता हूँ दैट उनका ये क्वेश्चन प्रॉपरली क्लियर हो गया होगा, जिससे आ, अब शायद कोई डाउट रहे, राइट। अगेन फर्दर अगर कोई डाउट है तो बिल्कुल और भी आप पूछ सकते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक दिया ही हुआ है मेरे भाई, ठीक है। गूगल फॉर्म में आप जाइए, जैसा आपको जो सवाल पूछना है, जैसा सवाल पूछना है, ऐसा मत सोचिए that if you are not the student of our paid classes then your queries won't be resolve, no, still that will be resolved, I promise you that, right. Anyways, geography optional का दोस्तों English एंड Bilingual में ऑनलाइन बैचेस चल रही है, अगर आपको ज्वाइन करना है तो again any time you can join our classes, सिर्फ आपको डाउनलोड करना पड़ेगा smart rankers education app from the Google Play Store, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक प्रॉपरली दिया हुआ है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, bye bye, take care, thank you for listening to the whole video, thank you very much guys.